तो हलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है पॉली टेक्निक के नमवर वन श्टेडी चैनल रेसवाइ एकेडियम है तो इस वीडियो में हम बात करने वाले इस्पेसली बिहार पॉली टेकनिक का सेलिबस क्या है, कितने कोस्टन्स आते हैं कितने questions आपको बनाने होंगे किस तरीके से आप study करेंगे कि आपका selection हो जाए और form कब आते हैं और form जो आएगा paper कैसे भरना है या फिर form भरने के बाद जब paper देना है वो कैसे देना है तो सभी चीजों के बारे में हम लोग इसी वीडियो में जानेंगे जो आपकी छूटनी नहीं चाहिए है ना तो बिहार पॉल टेकनिक की पहले बाद हम लोग form से start करेंगे कि form कैसे भरा जाएगा तो form आपको पहले तो offline भरा जाता था अब form online भरा जा रहा किसी भी cyber cafe से आप form online भरवा सकते हैं इसके बाद देखो form भरने के लिए मैं बता दू लगवक 30 से 45 दिन आपके पास समय दिया जाता है कि आप ज़र form भरवा सकते हैं कहीं पे भी cyber cafe जाके है ना 500 के करीब उसमें form का पैसा लगता है इसके बाद जब आपको date मिल जाएगा फीर आएगा exam date है ना तो exam form भराने के बाद 30 दिन छोड़ दो plus 30 दिन extra आपको preparations के लिए मिलेगा तो 30 दिन बाद ही होगा 30 से 40 दिन बाद ही exam होता है है ना 30 दिन बाद आप समझ सकते हो जब आप form भर लोगे सबसे special चीज है कि question mode या exam mode कैसा होगा तो बाकी state का तो online हो गया है अभी तक 2020 तक बिहार बोट का जो paper है वो offline mode में हो रहा है यानि कि offline mode में आपका paper होगा जिसमें आपको question booklet paper मिलेंगे उसमें questions रहेंगे उसके साथ एक आपको OMR answer seat मिलेगा जिसमें आप अपने answer को tick करोगे और आपको पुरा solve नहीं करना रहता है बच्चे confused रहते हैं कि सर पुरा solve करना है objective question आते हैं objective objective का मतलब एक questions दिया रहेगा और उसके चार options रहेंगे एक question दिया है चार options है जो आपका सही है आप A को click करो B को करो C को करो D इस तरह चार options रहेंगे चारो में से एक को आपको color करना रहेगा समझ पा रहे हैं conclusion नहीं होना चीज़े clarity रहेगी तो ज़्यादा देर तक आप उससे समझ पाएंगे इसके बाद जब आप exam दे दिये exam देने के बाद आपको result मिलता है सबको पता है कि result के लिए और विहार का result थोड़ा जल्दी आ जाता है पंद्रह दिन बाद आपका result आ जाएगा जब भी exam दे देंगे पंद्रह दिन के बाद result आ जाएगा और result आने के एक दो हपते बाद ही आपकी counseling स्टार्ट होती है है ना online counseling होगी counseling कैसे होगी online यह क्या होता है यह आपको जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि पूरी पढ़ाई करके जब आप paper दे दिये इसी नहीं जानेंगे तो मामला गड़बला जाएगा counseling में आपसे पूछा जाता है आपके दिये गए number क्यांसा कितना number आप पाएगा तो उसमें आपसे पूछा जाएगा आप कौन सा college में admission चाहते हैं किस branch से चाहते हैं तो जिसका number बढ़िया उसको बढ़िया college और जिसका number खराब उसको दूर वाला खराब branch मिल जाएगा इसलिए जिसका number जादा आएगा उसका result और college दोनों अच्छा रहेगा अच्छा कुछ चीजे और है कि pass mark क्या है तो pass marking पे भी हम लोग बात करेंगे और उससे पहले यह चीजे जानो कि आपका syllabus पूछता क्या है है जो आपका mainly जानना है कि syllabus में पूछेगा क्या है तो syllabus में आपको क्या क्या पूछेगा पहले physics आएंगे chemistry के question आएंगे आपके पास और इसके अलावा mathematics के question आएंगे mathematics से हैं और इसका फुल सलेबस chapter wise हम लोग अलग से दिये हुए हैं फॉर्म कैसे भरना है क्या चीज़े करना है उसके लिए अलग से वीडियो आपको मिल जाएंगे तो फिजिक्स के देखो 24 चेप्टर 24 चेप्टर फिजिक्स के chemistry के 24 चेप्टर जो आपको पढ़ने और mathematics से 50 चेप्टर लगवग लगवग हैं लेकिन 40 में लिखना हूं और य इसके बाहर नहीं आएगा है और कितने चेप्टर की बात हो गई अब उन्स की बात करते हैं कि कितने को सब्सक्राइब पर जाएंगे Chemistry के आपके पास 30 questions आएंगे और Mathematics के भी 30 questions आएंगे और सबसे special बात ये है कि marks कितने मिलेंगे एक questions सही करेंगे तो कितने marks मिलेंगे एक questions सही करेंगे तो आपको 5 number मिल जाएगा एक question 5 number का 30 questions किये तो इस तरीके से सब में 5-5 number आप जोड़ सकते हो multiply करा लो यानि Mathematics के अगर 30 questions आप कर रहे हो तो 30 में multiply करा लो 150 number का math आया 150 number का physics और 150 number का chemistry total number को आप जोड़ सकते हो 440 आजाएगा यानि 450 numbers का आपका total पूरा का पूरा paper होना तै है और इसी में सुनो special बात इसमें जान लो कोई भी negative marking नहीं है कोई भी negative marking नहीं है अभी तक कि आपको इस total 90 questions जो आ रहे है 90 में जो आ रहे है वो तो करना ही करना है और जो नहीं आ रहे है उसे भी कर देना है क्यों करना है क्योंकि मालो आप 10 question छोड़े हुए हो कि हमें नहीं आ रहे है toughest question है अब 10 question में तक 10 में 3 questions भी सही हुआ तो 15 number आपका चाहता हो जाएगा अब 15 number का मतलब आप लगवे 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 25-30 1000 students से अच्छा rank लेकर आजाओगे उपर तो इसलिए एक भी single question छूटना नहीं चाहिए चाहे जो हो जाए क्योंकि negative marking नहीं है आपके exam में समझभार है इतने questions आएंगे आपके पास अब रही बात की pass mark कितना होगा आपको pass करने के लिए कितना लाना होगा तो देखो यह competition है इसमें number fix नहीं है कि 60 इतने number ले दिये 60% हो गया तो हम first division आगे यह competition है हर साल मालों पिछले साल कुछ लड़के ज्यादा form भरे होंगे हो सकत जाता है और कभी कभी 220-230 number पर भी नहीं मिल पाता है लेकिन एक average देखा जाए तो अगर आप 60 questions बना ले रहे हो कितना 60 questions बना ले रहे हो और 60 questions बहुत ही आसान है मालों कमें इसमें 30 questions है आप 10 questions कठीन आ रहा है physics में छोड़ दिये इसमें भी 10 मतलब लग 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 आप 10-10 questions छोड़ दे रहे हैं 30 में तो 20 questions physics, 20 chemistry, 20 mathematics के 60 questions अगर आप बना पा रहे हैं 60 questions का मतलब वहता है 300 number कितना 300 marks अब 300 marks जो बच्चा ला दिया समझ लो उसे top 5 में admission मिल जाएगा top 5 colleges में जिहार में चाहे आपका पटना हो चाहे मुझफरपूर के वो सारे colleges आपका स्वागत करेंगे अगर आप इतना number ला पाओगे अगर नहीं ला पारे हो तो बहुत ही 10-10 questions छोड़ भी दे रहे हो नहीं भी कर रहे हो फिर भी नहीं ला पारे हो हमारी यहां के बच्चे देखे हो 70-80 questions असानी से बना ले रहे हैं अभी अभी paper हुआ ही नहीं है model paper solve हो रहे हैं practices हो रहे हैं online test करवा रहे हैं और बच्चे अच्छे number ला रहे हैं 20 में 17-17-18-18 questions मतलब percentage काफी ज़्यादा उनका अच्छा है और इस तरीके से आप चलो 300 नहीं भी ला पारे हो अगर मैं fix कर दूं कि आप 250 प्लस ला दो तो government college आपको मिल जाएगा इससे ज़्यादा मैं आपका नहीं help कर पाऊंगा क्योंकि कुछ तो पढ़ना पढ़ेगा बिना पढ़े ऐसे ही नहीं आप government college में चले जाओगे हाड वर्क करना पढ़ेगा और smart तरीके से आपको हाड वर्क के साथ साथ smart वर्क महीं करेंगे इस ट्रिक को अगर नहीं यूज करेंगे तो अग्दम मेहनत करते रहो लाश्ट तक पता ही नहीं चलेगा कैसे पढ़ना है क्या पढ़ना था और लास्ट टाइम में क्या कर सकते हैं आपको नीड या तो आप रेगुलर्टी सेल्फ स्टड़ी घर से कीजिए और उससे ज्यादा आपको और और हल्प चाहिए तो आप हमारे online classes भी जॉइन कर सकते हैं जो कि बिल्कुल online classes में लगभग 100% स्टुडेंट सेलेक्ट होते पिछले बार आपने देखा बिहार पॉल टेकनिक में 25 स्टुडेंट सेलेक्ट हुए और टॉपर भी rank 1 भी हमारी कोचिंग साया और बिहार पॉल टेकनिक जारकंड यूपी और इंडिया स्टेट में पॉल टेकनिक का नंबर 1 चैनल आप लो या फिर आप सुनो एक काम और करो रिश्वा अकेडमी का मोबाइल एप है प्ले स्टोर से रिश्वा अकेडमी के मोबाइल एप को डॉपर करके वहां पे जाओ पहले फ्री की वीडियो देखो क्लासे अच्छी लगती है तो जॉइन कीजिए कोई दिक्कत होती ही डाइरेक जरूर लगा दिया करो वीडियो आपको हर एक टॉपिक पर आल्रेड़ी वीडियो बनाया गया है तो आप सभी का बहुत ज्यादा हिल्प हुआ होगा कोई दिक्कत या कोई कंश्यूजन और भी रागया होगा कमेंट सेक्शन में जरूर पूचिए आपके कमेंट का रिपल अगया है तो हुआ है है